हेलो काईज, वेलकर टू मैंने व्लॉग, मेरे बहुत दिन से व्लॉग ने बनाएते हैं, तो अभी मैंने बहुत टाइम बाद आज व्लॉग में बना रहे हूं, आज मैं जाने वाली हूं भोजपुर, और मैंने नई स्कुटी ली है तो उसी से भोजपुर जाएंगे, मैं आ लोग व्लॉग निकल चुके हैं बहुत पूर के लिए अब रस्ते में हैं, अभी हम जा रहे हैं, अभी बहुत ज़्यादा दूर है आं से तो हमें स्पीड पकड़नी पड़ेगी थोड़ा तेज जाना पड़ेगा और रस्ते में मिल गए हैं तो हमने रुक के उनको देखन पर हमें अपनी यादों को यहीं पर ब्रेक देना पड़ेगा और जाना पड़ेगा भुछपूर के लिए तो हम लोग वापिस से निकल गए हैं भुछपूर के लिए अब यहां पर मेरा गूगल मैप अन था तो गूगल ने डायरेक्शन बत्या दिया अब चलो मुझे पटा दो है कि दो जाना है सीधे चलते हैं अब यहां से अंदर चलते मंदिर में और मैं आज बहुत खुश हूँ कि मुझे बाबा ने बुलाया है और बाबा जिसको बुलाते हैं उसी को मिलता है आने का बाकी चाय कोई कितना ही कुछ कर ले लेकिन वो नहीं आप पाते हैं यह हकीकत बात है तो चलिए अब अपने अंदर चलते हैं और आपको मैं पूरा दिखाती हूं मंदिर का इस मंदिर की एक खासिया थे कि इस मंदिर को एक ही रात में बनाया गया था और इस मंदिर के अंदर जो शिवलिंग है उसको एक ही पत्थर से बनाया गया था और जब मंदिर का निर्मान हो रहा था और च्छत का निर्मान होने वाला था तो उस समय सुबा हो गई थी और मंदिर के कारे को रोक दिया गया था और इस मंदिर को अधुरा माना जाता है अभी इस मंदिर के लिए दोकता हैं प्रचलिते पहला के वनवास के समय मंदिर को पांड़ों के दौरा बनाया गया था और एसा बोलते हैं कि भीम गुटनों के बल बैट करक इस शिव मंदिर के शिवलिंग की पूझा करते थे फूल चड़ाते थे तो सोचिए भीम कितने बड़े होंगे उस टाइम और ये शिवलिंग कितना बड़ा है और इस मंदिर का निमान दुआ पर्यूब में पांडों के द्वारा किया गया था ऐसा बोलते हैं और दूसरी मान अनुसार इस मंदिर का निमान मद्धि भारत के परमारवंशी राजा भोज देव द्वारा ग्यारवी सदी में करवाया गया था और आपको तो पता ही होगा राजा भोज भोजपाल के राज़ा थे मतलब भुपाल को पेले भोजपाल बोलते थे और वरतमान की अगर हम बा अब चली आगे चलते हैं तो यहां पर बहुत सारे बंदर थे उनको कोई ना कोई कुछ ना कुछ खिला रहा था कोई चनी क्या तो मैंने सूचा क्यों ना मैं वीडियो बना लू और मझे तो डर लग रहा था मैंने कुछ नहीं खिलाया तो गाईस अगर आपको मेरा